Hi everyone, welcome to home's kitchen. आज मैं आप सबके साथ शेयर करने वाली हूँ आलू और सूजी से बना ऐसा breakfast जिसमें आपको इडली और बर्गर दोनों का टेस्ट मिलेगा। और सबसे अच्छी बात है कि हम ये recipe बेसिक चीज़ों से जो हमेशा हमारे घर में अवेलेबल रहती हैं, उन सारे Ingredients से ये recipe बनाकर तैयार करेंगे। बनाना बहुत ज़्यादा आसान है, जल्दी से बनकर तैयार हो जाती है। तो recipe को जानने के लिए प्लीज़ वीडियो के एंड तक बने रहें। और फ्रेंड्स, आपसे मेरी छोटी सी रिक्वेस्ट है, अगर आपको मेरी आज की recipe अच्छी लगे तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करें, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें, साथ में चैनल को सब्सक्राइब भी कर लें जिससे मेरी हर आने वाली वीडियो को देखने में आपको आसानी रहे। तो चलिए शुरू करते हैं आज की इस मज़ेदार सी recipe को बनाना। तो आलू और सूजी का ये मज़ेदार, टेस्टी और यूनिक breakfast बनाने के लिए मैंने यहाँ पर एक कप सूजी ले ली है। सूजी आप मोटी या बारीक वाली कोई भी ले सकते हैं, जो भी आपके घर में अवेलेबल हो। अब एक चौथाई कप मैंने इसमें डाली है दही और साथ में ही डालेंगे आधा कप पानी। टेस्ट के अकॉर्डिंग नमक डालकर सभी चीज़ों को अच्छे से मिक्स कर लेंगे। तो मैंने पहले सूजी में सिर्फ आधा कप पानी ही डाला है। पहले हम मिक्स करेंगे और देखेंगे कि इसमें कितना पानी डालने की ज़रूरत है। सूजी का हमने एक थिक बैटर बनाकर तैयार करना है। तो ये देखिए मैंने सभी चीज़ें मिक्स कर दी है, लेकिन बैटर हमारा काफ़ी थिक है, इसलिए आधा कप से थोड़ा सा कम पानी मैंने इसमें और डाला है। अच्छे से मिक्स करेंगे पानी को। मिक्स करने के बाद आप देख सकते हैं बैटर की कंसिस्टेंसी कुछ इस तरह की है। बैटर हमने इससे ना ही गाढ़ा करना है और ना ही पतला करना है। अब सूजी को हमने पूरा 10 से 12 मिनट का रेस्ट देना है, क्योंकि सूजी को फूलने में टाइम लगता है। 10 से 12 मिनट में सूजी काफ़ी फूल जाएगी। तो सूजी को रखे हुए 10 से 12 मिनट हो चुके हैं और सूजी काफ़ी फूल भी गई है पहले से। अब हमने इसमें और पानी नहीं डालना है, ऐसी ही कंसिस्टेंसी हमें बैटर की चाहिए थी। अब बैटर में डालने के लिए मैंने लिया है बेकिंग पाउडर। मैंने यहाँ पर आधा टीस्पून इसमें बेकिंग पाउडर डाला है। अगर आपके पास बेकिंग सोडा है तो आप वो भी यूज़ कर सकते हैं, लेकिन बेकिंग सोडा की क्वांटिटी बेकिंग पाउडर से आधी रखनी है, बहुत ज़्यादा बेकिंग सोडा नहीं डालना है। तो मैंने डाल दिया है इसमें बेकिंग पाउडर, अच्छे से मिक्स कर देंगे। अब मैंने चार इक्वल साइज़ की कटोरियाँ ली है। कटोरियों में हमने सबसे पहले एक एक बूंद oil डाल लेना है, आप देसी घी भी डाल सकते हैं। अब oil डालकर हमने कटोरियों को अच्छे से ग्रीस करना है। कटोरियों को बढ़िया तरीके से ग्रीस कर लेने के बाद हम इसमें डालेंगे सूजी वाला बैटर। कटोरियों को हमने बैटर से फुल नहीं भरना है, हम इनको हाफ ही रखेंगे, क्योंकि जब हम इनको स्टीम देंगे तो सूजी फूल कर ऊपर तक आएगी। सूजी को फूलने के लिए हमने प्रॉपर स्पेस देना है। यहाँ तक का हमारा प्रोसेस बिल्कुल इडली जैसा है, ये समझ लो कि हमने इडली ही बनाई है। तो सारा बैटर मैंने कटोरियों में डाल दिया है। मैंने यहाँ पर चार कटोरियाँ ली थी, चारों कटोरियों को मैंने आधा आधा ही रखा है। अब सभी कटोरियों को इस तरह से टैप कर लेंगे ताकि इसमें कोई पॉकेट ना रहे। तो यहाँ पर मैंने कटोरियों को रखने के लिए एक प्लेट ले ली है। चारों कटोरियों को हम रखेंगे प्लेट के ऊपर। तो मिक्सचर हमारा स्टीम होने के लिए रेडी है। यहाँ पर मैंने पहले ही पानी बॉईल होने के लिए रख दिया था। पानी में उबाल आ चुका है। अब कढ़ाई में हमने रखना है एक स्टैंड। अगर आपके पास इस तरह का कोई स्टैंड नहीं है तो आप कटोरी भी ले सकते हैं। अब स्टैंड के ऊपर रखनी है हमने कटोरियों वाली प्लेट।
अब हमने ढककर इनको पूरा 12 से 14 मिनट तक स्टीम देनी है। कढ़ाई को हमने प्रॉपर तरीके से कवर करना है, स्टीम कहीं से भी बाहर नहीं निकलनी चाहिए। अगर स्टीम बाहर जाएँगी तो जो हमारा मिक्सचर है वो पकेगा नहीं। तो मैंने जो ढक्कन लिया था वो प्रॉपर कढ़ाई के ऊपर नहीं आ पाया है, इसलिए मैंने यहाँ पर ली है थाली। तो ये देखिए थाली से ये अच्छे तरीके से कवर हो गई है। अब जब तक मिक्सचर हमारा स्टीम होता है तब तक हम दूसरी तैयारी कर लेंगे। यहाँ पर मैंने सात से आठ उबले हुए आलू लिए हैं। आलू को मैंने अच्छे से छील लिया है। अब हम इनको मैश कर लेंगे। मैश करने के लिए मैंने लिया है मैशर। आप चाहें तो हाथों से भी इनको मैश कर सकते हैं, लेकिन हमने मैश इनको प्रॉपर तरीके से करना है, कोई भी मोटा टुकड़ा इसमें नहीं रहना चाहिए। तो आलू देखिए मैंने मैश कर लिए हैं। अब दो तीन चीज़ें हमने इसमें और ऐड करनी है। तो सबसे पहले तो हम इसमें डालेंगे प्याज। मैंने एक मीडियम साइज़ के प्याज को बारीक चॉप करके लिया है। थोड़ा सा डालेंगे हरा धनिया, टेस्ट के अकॉर्डिंग नमक, आधा छोटा चम्मच मैंने chilli flakes इसमें डाला है, आधा चम्मच ही डाला है आमचूर पाउडर। बहुत ज़्यादा मसाले भी इसमें डालने की ज़रूरत नहीं है, कम मसालों से, सिंपल मसालों से ही हम ये recipe बनाकर तैयार करेंगे। तो जो भी मसाले और सब्जियाँ मैंने इसमें डालनी थी वो डाल दी हैं। अब सभी चीज़ों को मिक्स कर लेंगे। तो ये देखिए मैंने मिक्स कर लिया है सभी चीज़ों को, मिक्सचर हमारा बनकर तैयार हो चुका है। अब हाथों को वॉश करके हाथों पर थोड़ा सा oil लगाकर हमने मिक्सचर से टिक्की की शेप बना लेनी है। जैसे बर्गर में टिक्की आती है, आलू टिक्की, ऐसी ही टिक्कियाँ हमने बनानी है। आप अपनी चॉइस से टिक्की को थोड़ा सा मोटा या पतला भी रख सकते हैं, लेकिन मैं इनको मीडियम साइज़ का रखूँगी, क्योंकि अगर ज़्यादा पतला हमने इनको कर दिया तो खाने में टेस्ट नहीं आएगा। तो ये देखिए एक टिक्की मैंने बना ली है। अब बाकी की टिक्कियाँ भी इसी तरीके से बनाकर तैयार कर लेंगे। तो बहुत ज़्यादा टेस्टी ये नाश्ता बनकर तैयार होता है फ्रेंड्स, एक बार तो ज़रूर ट्राई कीजिएगा। और सबसे अच्छी बात है कि हम इनको कम oil में बनाकर तैयार करेंगे, बिना फ्राई किए हुए हम इनको बनाएँगे। तो जब तक हमने स्टफिंग बनाई है तब तक हमारी इडली भी स्टीम हो चुकी है। पूरे 12 से 14 मिनट तक इनको स्टीम किया है मैंने। अब एक स्टिक की हेल्प से हम इनको चेक कर लेंगे कि ये अच्छे से स्टीम हुई है या नहीं। तो आप देख सकते हैं जो मैंने स्टिक इनमें डाली थी वो एकदम से ड्राई निकली है। अब हम गैस का फ्लेम ऑफ कर देंगे और कटोरियों को बाहर निकाल लेंगे। जब कटोरियाँ ठंडी हो जाएँगी तो नाइफ की हेल्प से इडली को स्क्रैप करते हुए हमने कटोरी से बाहर निकाल लेना है। तो ये देखिए जो हमारी इडली है वो प्रॉपर तरीके से स्टीम हुई है और बिल्कुल भी कटोरियों में चिपकी नहीं है। अब हमने इनको दो दो पार्ट्स में कट करना है इस तरह से। कट हमने बड़े ही ध्यान से करना है क्योंकि जो हमारी इडली है वो काफ़ी सॉफ्ट बनी है, ये टूट सकती है अगर हम जल्दबाजी करेंगे। तो ये देखिए मैंने एक इडली को काट लिया है दो हिस्सों में और ये देखिए कितनी सॉफ्ट और जालीदार बनकर तैयार हुई है। सभी इडली को हमने इसी तरह से दो दो हिस्सों में काट कर तैयार कर लेना है। अब हम इनकी स्टफिंग करेंगे। तो मैंने पहले तीन इडली को ही कट किया है। इनमें से जो हमारे तीन बन है इनके ऊपर हम ग्रीन चटनी अप्लाई करेंगे। ये धनिया पुदीने की हरी चटनी है जो हमेशा हम स्नैक्स के लिए बनाते हैं। तीन बन पर लगाएँगे शेजवान सॉस। अगर आपके पास शेजवान सॉस नहीं है तो आप पिज़्ज़ा सॉस या फिर टोमेटो केचप भी ले सकते हैं।
सॉसेस अप्लाई कर लेने के बाद हम रखेंगे एक बन के ऊपर आलू वाली टिक्की जो हमने टिक्कियाँ बनाई थी। आलू टिक्की रखने के बाद ऊपर से हम दूसरा बन रख देंगे। तो बस हमारी सारी तैयारियाँ हो चुकी हैं। अब हमने हल्का सा इनको तवे पर सेक लेना है। तो यहाँ पर मैंने तवा गरम कर लिया है, तवे के ऊपर डाली है एक बूंद oil. आप बटर भी ले सकते हैं। अच्छे से oil को फैला लेना है तवे पर। अब तवे पर रख देंगे बर्गर और दोनों तरफ से हल्का सा इनको सेक लेना है, हल्का सा गोल्डन कलर आ जाने तक। आप इनको बर्गर भी कह सकते हैं या फिर स्टफ्ड इडली भी बोल सकते हैं। बहुत ज़्यादा टेस्टी ये बनकर तैयार होते हैं। आप इनको breakfast में, इवनिंग में या फिर बच्चों के टिफ़िन में भी दे सकते हैं। बच्चे हो चाहे बड़े हो, सबको ये recipe बहुत ज़्यादा पसंद आने वाली है। और जैसा कि आपने देखा कि इसको बनाना बहुत ज़्यादा आसान है और बेसिक चीज़ों से ये बनकर तैयार हो जाती है। तो दोनों तरफ से मैंने इनको सेक लिया है। अब निकाल लेते हैं एक प्लेट में। तो फ्रेंड्स, आप भी एक बार मेरे तरीके से ये recipe ज़रूर ट्राई कीजिएगा। बहुत ज़्यादा टेस्टी ये बनकर तैयार होते हैं। यकीन मानिए, अगर एक बार आपने ये बनाकर खा लिए तो आप इनके फ़ैन हो जाएंगे। तो आप भी मेरे तरीके से एक बार ये recipe बनाना, खाना और कैसी आपको मेरी आज की recipe लगी मुझे कमेंट करके ज़रूर बताना। फिर मिलेंगे एक और नई recipe के साथ। तब तक टेक केयर, बाय बाय।